हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। जैसा कि मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में ही बता दिया था कि हर राज्य में जितने भी आर्मी पब्लिक स्कूल हैं सभी से जो है vacancy जारी हो रही है, विज्ञापन जारी किया जा रहा है। Army public school Bareilly cantonment से जो है बिल्कुल नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, जहां सभी पोस्ट की vacancy आई है, PRT, TGT, PGT में, और यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट की vacancy निकाली गई है। बीएड, बीटीसी, डीएलएड सभी जो है यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो जितने भी स्कूलों से vacancy आ रही है आर्मी पब्लिक स्कूल, सैलरी जो है वो सभी में लगभग समान ही दी जाएगी। मिनिमम सैलरी की अगर हम बात करें 45,000 यहाँ पर मिलने वाली है। बिना एग्जाम के आप यहाँ शिक्षक बन सकते हैं, एग्जाम नहीं होगा, मात्र इंटरव्यू रहेगा जिसके बेस पर जो है सिलेक्शन रहेगा। रेगुलर बेस पर vacancy है। देखिए इससे पहले जो vacancy आती थी तो वहाँ कहीं पर भी जो है नहीं लिखा होता था एडवर्टीजमेंट में कि रेगुलर रखेंगे, परमानेंट रखेंगे, बट इस साल से जो vacancy आ रही है तो बिल्कुल नोटिफिकेशन में ही जो है स्पष्ट आपको दिखाई देगा। जैसे सबसे ऊपर आपको दिखेगा interviews for regular vacancies PGT, TGT, PRT, important instruction, minimum qualification and application form for the candidate. तो सभी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर जानने को मिलेगी। इसे जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन क्या कही गई है, एप्लीकेशन फॉर्मेट किस तरीके का है, कैसे फिल करना है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखें इंटरव्यू रहेगा, एग्जाम नहीं होगा, रेगुलर vacancy है, PGT, TGT, PRT। अभी सब्जेक्ट जो है मेंशन नहीं किया है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट, आपका जो भी सब्जेक्ट है, चाहे PGT में, TGT या PRT के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो सभी सब्जेक्ट की यहाँ पर vacancy निकाली गई है। जनरल इंस्ट्रक्शन आप लोगों को पढ़ना होगा, वो अभी हम देखेंगे। उसके बाद नीचे एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है जिसे आप लोगों को डाउनलोड करना है। जितने भी APS आर्मी पब्लिक स्कूल से vacancy आ रही है तो आप लोगों को ऑनलाइन मोड में जो है अप्लाई नहीं करना है, ऑफलाइन मोड में ही करना है। एप्लीकेशन फॉर्मेट को डाउनलोड करना है और पेन से आप लोगों को फिल करना है। हंड्रेड रुपीज़ का जो है डिमांड ड्राफ्ट लगाना है, अपने जितने डॉक्यूमेंट है उसके साथ में स्कूल एड्रेस पर भेज देना है, ठीक है। बाकी जो है सभी जितने भी आर्मी पब्लिक स्कूल से vacancy आई है तो PGT में क्वालिफिकेशन क्या मांगी जा रही है, पोस्ट ग्रेजुएट होना होगा, बीएड होना होगा, साथ में जो है सीएसबी स्कोर कार्ड जो है आप लोगों के पास होना चाहिए, ठीक है। TGT के लिए जो है ग्रेजुएशन के साथ में आपका सब्जेक्ट आपने तीनों साल पढ़ा हो और साथ में सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए paper 2, ठीक है। नेक्स्ट सीएसबी स्कोर कार्ड वहां पर भी चाहिए। PRT के लिए जो है आपके पास S T C, D L Ed, B T C, आपके पास जो भी डिग्री डिप्लोमा है प्राइमरी लेवल का, plus C TET paper one qualify होना चाहिए और C S B score card आपके पास होना चाहिए। बहुत सारे जो है आर्मी पब्लिक स्कूल में ये भी चीज़ जो है वो की गई है कि जिन कैंडिडेट के पास C S B score card नहीं है तो ज्वाइनिंग के बाद जो है दो सालों, दो साल का जो है वो समय दिया जाएगा, तो आप जो है एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लें, जिससे कि आप भी जो है वो परमानेंट हो जाएंगे। उन दो सालों में जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेंगे, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और जिनके पास जो है ओ एस टी स्कोर कार्ड या C S B score card है तो वो रेगुलर या परमानेंट बेस पर ही जो है यहाँ सेलेक्ट होंगे, ठीक है। एग्जाम नहीं होगा, मात्र इंटरव्यू रहेगा। अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट पर जाना है। आप लोगों को जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो कि मैंने आपको दिखा दिया, इसी नोटिफिकेशन के नीचे है, आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे, एप्लीकेशन फॉर्मेट को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद क्या करना है, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, उसके नीचे जो है खुद के साइन करने हैं, ठीक है। कहीं पर भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट आप बिल्कुल ना लगाएं, C S B score card जो है उसको भी जो है फोटोकॉपी ही लगानी है। उसके बाद जो है सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट जो है स्कूल के नाम का बनेगा, ठीक है। जिस भी स्कूल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, हर वीडियो में मैं आप लोगों को ये चीज़ बताती हूँ। और उसके बाद जो है आप लोगों को पोस्ट कर देना है स्कूल के एड्रेस पर, ठीक है। क्या क्या लगाना है आप लोगों को, अपने एक तो, एक तो आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्मेट को डाउनलोड करना है, उसे फिल करना है अच्छे तरीके से, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। साथ में अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, ठीक है, प्लस फ़ोटो लगाना है उसमें, और डिमांड ड्राफ्ट सौ रुपये का बनाना है। ये तीनों चीज़ें जो हैं आप लोग अटैच करके और दिए गए एड्रेस पर भेज देना है समय से पहले। अब देखिए व्हाट्सअप नंबर जो है वो बिल्कुल ज़रूर दें जो कि एक्टिव हो, यानी कि आप लोगों को रेगुलर अगर कोई भी इंफॉर्मेशन होती है स्कूल की तरफ से वो आप लोगों को दी जा सके। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो भी आप लोगों को इसी के माध्यम से पता लगेगा, या फिर ईमेल एड्रेस जो है आप ज़रूर प्रोवाइड करवाएं। तो यहाँ पर लिखा है कि आप लोग photocopy all educational document, C S B score card, valid experience certificate, अगर एक्सपीरियंस है तो ये सभी जो है वो अटैच कर देंगे, ठीक है, और स्कूल के नाम पर जो है भेज देना है। Call letter for interview, interview के लिए कॉल लेटर आएगा, तो इसीलिए व्हाट्सअप नंबर या ईमेल एड्रेस जो है वो बिल्कुल भेजें। You may also download your call letter from APS Bareilly school website. इसी इसका link मैं आप लोगों को भी शेयर कर दूंगी, बाकी आप लोग यहाँ पर भी नोट कर लें, इसी पर आप लोगों को सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। आपका अगर कॉल लेटर आता है तो भी आप लोगों को यहीं पर देखना होगा।
जब आप लोग इंटरव्यू देने जाएंगे तो क्या क्या लेकर जाएंगे? Bring one set of photocopy of all certificate. दोबारा से अपनी सर्टिफिकेट की जो है एक आ, सेट पूरा ले जाएंगे फोटोकॉपी का, marksheet, degree, diploma, certificate, graduation, post graduation, ठीक है, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर सभी के ले जाएंगे। बी एड, सी टेट या स्टेट टेट अगर आपका क्वालिफाई है तो वो ले जाएंगे, एक्सपीरियंस अगर है तो वो भी आप लेकर जाएंगे। सभी ओरिजिनल लेके जाएंगे, साथ में फोटोकॉपी का एक सेट भी लेकर जाएंगे। ओरिजिनल जो है वो किसी को भी नहीं देना है, सिर्फ दिखाने के लिए, ठीक है, इंटरव्यू के समय दिखाने के लिए, और वापस जो है अपने साथ उसे लेकर भी आएंगे। कहीं पर भी आप पोस्ट करते हैं ओरिजिनल आप लोगों को कुछ भी पोस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो ये जो है वो परमानेंट vacancy है। लास्ट में भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में यही चीज़ दी हुई है। last date आप देखें 18 जनवरी है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो समय से पहले जो है आवेदन करें। तो चलिए, और भी vacancy आ रही है लगातार, बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो का वेट करें। Thank you.